जय हिंद, welcome to Vijaypath Defence Education. आज हिमाचल पुलिस का एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाया गया है। आज हम जानेंगे पूरा का पूरा पेपर जो है वो उसकी क्या बिल्कुल सही आंसर रहा था। आज हमारे पास सीरीज़ ए ये रहेगी, आप इसके अकॉर्डिंग जो है वो पूरे कंप्लीट पेपर की आंसर की जो है वो आप चेक कर सकते हैं। सॉल्व वीडियो जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी मिल जाएंगी, वहां से आप हर सेक्शन को जो है वो क्रॉस चेक कर सकते हैं कि कितने आपके एक सेक्शन के कितने आपके मार्क्स बन रहे हैं। सबसे पहले इंग्लिश की बात करते हैं। कंप्लीट पेपर आपके सामने ये सॉल्व रहेगा। सबसे पहला जो आपका क्वेश्चन था इंग्लिश का, उसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो है ऑप्शन ए रिलीजियस। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं तो इसमें आपको सिमिलर मीनिंग इसका बताना था। इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो है ऑप्शन बी रिचार्ज। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड था जिसमें आपको करेक्ट बताना था जो सेंटेंस के साथ आपका फिट होता है, तो इसका राइट ऑप्शन क्वेश्चन थ्री का रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर डी। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ की, तो आपको फिल इन the blanks यहाँ पे पूछा गया था और बो, बोला गया था कि कौन सा इसका करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे फिल होगा, तो इसका ऑप्शन आपका आएगा ऑप्शन नंबर बी एडिशन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं, इसमें आपको यहाँ पे जो एरर की फॉर्मेशन में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि क्या इसका बिल्कुल सही ऑर्डर आपका बनता है, तो इसका जो बिल्कुल राइट ऑप्शन आपका रहेगा वो है option number C B A C. B A C जो है वो आपका ये पैटर्न बनेगा क्वेश्चन नंबर फाइव का। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स भी कुछ इसी टाइप का था। इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो आपका वैसे तो ऑप्शन डी है, बट इसमें आपका ऑप्शन सी भी फिट हो रहा है, तो ये आपका ओरिजिनल आंसर की के ऊपर डिपेंड करता है कि क्वेश्चन सिक्स का आंसर ओरिजिनल आंसर की में सी दी जाता है या फिर डी दिया जाता है। तो आप इस क्वेश्चन को अभी होल्ड में रखें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, करेक्ट स्पेलिंग का ये आपके पास वर्ड दिया गया था, तो सेवन्थ का जो आपका ऑप्शन रहेगा वो है आपका ए हरासमेंट, ये इसकी बिल्कुल एक्यूरेट स्पेलिंग थी। उसके बाद सॉरी uh, इसका ऑप्शन सी जो है वो आपका एक्यूरेट रहेगा, ऑप्शन ए नहीं है, ऑप्शन सी इसका एक्यूरेट रहेगा। उसके बाद कॉन्सिक्वेंस जो है वो आपका option A, question number eighth का आंसर ए इसका रहेगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की, डायरेक्ट स्पीच आपसे ये पूछी गई थी, तो इसका राइट आंसर आपके पास रहेगा option number B, Lakshmi said that she was going out that night, option B इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, इसका आंसर सी रहेगा, the king said we should celebrate our victory, तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल एक्यूरेट आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की बात करते हैं, इसमें फ्रेज से रिलेटेड आपको पूछा गया था, इसका राइट आंसर आपका रहेगा option D is happening to. उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करते हैं, तो जो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है उसका आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी चेयरफुल। ये आपका आइटम से रिलेटेड क्वेश्चन था, चेयरफुल इसका आंसर रहेगा। क्वेश्चन थर्टीन भी आपका आइटम से रिलेटेड है और इसका ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल एक्यूरेट आंसर रहेगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की, तो फोर्टीन का आपका जो आंसर है ऑप्शन डी वो आपका बिल्कुल एक्यूरेट रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करते हैं, इसका आंसर आपका रहेगा fallen in love, option B इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। सेंटेंस इंप्रूवमेंट से आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया था। उसके बाद क्वेश्चन सिक्सटीन की बात करते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन आपका रहेगा नो इंप्रूवमेंट। तो आप चेक करें कि आपके इंग्लिश के जो सोलह क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे वहां पे आपके कितने इंग्लिश के सेक्शन से कितने मार्क्स आए। उसके बाद हिंदी की बात करते हैं, ये हमारे पास सीरीज ए है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो जो आपका क्वेश्चन सेवनटीन है इसका जो राइट आंसर रहेगा कि कौन सा बिजली का पर्यायवाची नहीं है, तो इसका राइट आंसर रहेगा ज्योत्सना, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एटीन था, इसमें स्त्रीलिंग की बात की गई थी, तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा धनवती, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, उत्थान का विपरीतार्थक शब्द क्या है, तो इसका राइट ऑप्शन आपका रहेगा ऑप्शन ए पतन, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की बात करते हैं, बह का बहुवचन क्या है, तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन सी बेह, बेह जो है वो बह का बहुवचन है। उसके बाद शुद्ध संधि का क्वेश्चन पूछा गया था, परीक्षक का क्या इसकी संधि रहेगी, तो इसका आंसर आपके पास आएगा परिजमा इश्क इक्षक, तो आपका ऑप्शन जो है वो बी आपका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि कौन सी भाववाचक संज्ञा है, तो इसका ऑप्शन आपका रहेगा ऑप्शन ए मिठास। उसके बाद मुहावरे से क्वेश्चन था आपके पास, अध जल गगरी छलकत जाए, मुहावरे लोकोक्ति का अर्थ क्या है, तो इसका राइट आंसर आपके पास रहेगा छोटे आदमी का अधिक दिखावा। तो आप option twenty question number twenty three का आपका ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा। ट्वेंटी फोर्थ की बात करते हैं तो इसका ऑप्शन बी उत्कंठित जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फिफ्थ की, जिसका जन्म पहले हुआ हो, तो उसके लिए जो एक शब्द बोला जाता है वो बोला जाता है अग्रज, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद शुद्ध शब्द आपसे पूछा गया था, तो इसका अनुषंगित जो है वो आपका ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया था सर्वथा भिन्न शब्द है, तो इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो है आपका ऑप्शन नंबर बी चुपचाप। उसके बाद है जिस वस्तु को पाने की इच्छा की जाए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, इसका आपका राइट आंसर रहेगा अनोखा। ऑप्शन डी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद काफी इजी क्वेश्चन था, शुद्ध शब्द आपको पहचानना था, तो कंठ ऑप्शन ए में जो आपको लिखा गया है वो आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन थर्टी की बात करते हैं, व्याख्या का संधि विच्छेद क्या है? तो व्याख्या का जो संधि विच्छेद आएगा वो आएगा बी जमा आख्या, ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की बात करते हैं, अवकाश का विलोम क्या है? तो अवकाश का जो सही आंसर रहेगा वो है अनवकाश, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद इनमें से कौन सी संज्ञा शब्द जो है वो संज्ञा है, तो इसका जो राइट ऑप्शन आपके पास रहेगा वो है ऑप्शन नंबर ए प्राथमिक। प्राथमिक इसका बिल्कुल सही आंसर है। उसके बाद जीके की सेक्शन की बात करते हैं, काफी इजी क्वेश्चन थे जीके के भी। जलियांवाला बाग हत्याकांड किस त्योहार के दिन हुआ था? तो उस दिन बैसाखी थी, आपको पता होना चाहिए, अमृतसर में ये हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का आंसर आएगा ऑप्शन बी बैसाखी। उसके बाद बात करते हैं जो क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी थर्टी फोर था, किस आयो आंदोलन को अगस्त आंदोलन क्रांति के नाम से जानते हैं? तो इसका राइट ऑप्शन था आपका भारत छोड़ो आंदोलन को जो है वो अगस्त आंदोलन या अगस्त क्रांति के नाम से जाना जाता है। उसके बाद असहयोग आंदोलन को किस वर्ष निलंबित किया गया था, किस वर्ष उसे हटाया गया था? तो असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस में स्टार्ट किया गया था गांधी जी के द्वारा, चोरा चोरी कांड के तहत इसे हटा दिया गया था उन्नीस सौ बाईस में। तो ऑप्शन ए आपका इसका एक्यूरेट रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की बात करते हैं, काफी इजी क्वेश्चन था एचपीजीके का ये। पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला हिमाचल प्रदेश के किस पड़ोसी राज्य में स्थित है? तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो है जम्मू और कश्मीर। यहाँ पे एक छोटी सी मिस्टेक भी है वैसे एचपी पुलिस की तरफ से जिन्होंने एग्जाम कंडक्ट करवाया था, यहाँ पे यहाँ पे स्टेट पूछा गया है तो यहाँ पे वो यूटी भी उनको पूछना चाहिए, क्योंकि at present time Jammu Kashmir जो है वो हमारी क्या है अब यूटी है, केंद्र शासित प्रदेश है। उसके बाद बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन से राज्य में कोयले के सबसे बड़े भंडार हैं? तो वो उसका आंसर आएगा आपके पास झारखंड, ऑप्शन बी। झारखंड के धनबाद में सबसे ज्यादा जो है वो कोयले के खदानें पाई जाती हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, किस प्रकार की मिट्टी भारत के अधिकतर नदी घाटियों और तटीय मैदानों में पाई जाती है? तो जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन ए जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद बात करते हैं कौन सी नदियां हिमाचल प्रदेश के पर्वतों से निकलती हैं? तो इसका जो राइट आंसर आपके पास यहाँ पे रहेगा वो है ऑप्शन ए ब्यास, रावी और चिनाब। ये सारी की सारी हिमाचल की ही मुख्य नदियां हैं और हिमाचल के ही पर्वतों से ये निकलती हैं। अगर आप क्वेश्चन सॉरी ऑप्शन बी को चेक करें तो झेलम और ऑप्शन डी में भी झेलम है, ये तो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेट करती है, और ऑप्शन सी में सतलुज है, ये आपकी तिब्बत से चलती है। तो ऑप्शन ए ही आपका यहाँ पे बिल्कुल फिट हो रहा है। उसके बाद बात करते हैं किस राज्य में मानसून सबसे पहले पहुंचता है, तो ये है राज्य है आपका केरल, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद भारत की सबसे ऊंची चोटी का नाम है कंचनजंगा, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया था हिमाचल प्रदेश का राजकीय पशु कौन है, तो उसका आंसर है हिम तेंदुआ, स्नो लेपर्ड जो है ये हिमाचल का राजकीय पशु है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी प्राकृतिक झील कौन सी है, तो उसका आंसर आएगा रेणुका झील, जो कि आपके डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में पाई जाती है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर चौवालीस है आपका, शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी किस वर्ष घोषित किया गया था? तो अठारह सौ उनहत्तर, ऑप्शन सी सॉरी यहाँ पे इसका जो ऑप्शन है वो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर रहेगा। अठारह सौ चौंसठ में जो है वो शिमला को ब्रिटिश भारत की ग्रीष्मकालीन राजधानी इसको बनाया गया था। उसके बाद बात करते हैं लारजी विद्युत परियोजना किस नदी पे बनाई गई है, तो काफी इजी क्वेश्चन है, ब्यास नदी के ऊपर ये बनाई गई है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। उसके बाद छोटी काशी में कौन सा उत्सव मनाया जाता है? छोटी काशी के नाम से हम जानते हैं डिस्ट्रिक्ट मंडी को, जो कि हिमाचल में पड़ता है, और ऑप्शन ए वहां पे मुख्य रूप से शिवरात्रि जो है वो मनाई जाती है। उसके बाद बात करते हैं वर्तमान में समाचारों में वर्णित ई दखिल पोर्टल किस क्षेत्र के साथ संबंधित है, तो इसका राइट ऑप्शन आपका रहेगा उपभोक्ताएं शिकायतें, consumer complaint, option B right answer है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, राज्यसभा के सदस्य प्रत्येक दो वर्ष की अवधि के उपरांत कितने जो है वो सेवानिवृत्त हो जाते हैं, कितने मेंबर जो है वो रिटायर हो जाते हैं, कितने नंबर ऑफ फ्रैक्शन में, तो इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वन थर्ड, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल एक्यूरेट आंसर है। आप जीके के सेक्शन को चेक कर सकते हैं कि कितने आपके मार्क्स यहाँ पे बन रहे हैं। बेसिकली काफी अच्छा लेवल जो है वो एचपी पुलिस की तरफ से यहाँ पे पूछा गया था, मॉडरेट लेवल था, और इसमें करंट अफेयर का आपका कोई भी बेसिक क्वेश्चन जो है वो इंक्लूड नहीं था। अगर बात करें जो आपका दो हज़ार ग्यारह का एग्जाम था हिमाचल पुलिस का, उसके साथ आपका ऑलमोस्ट जो दो हज़ार बाईस का एग्जाम हुआ है वो आपका सारा का सारा उसके साथ मैच करता है। तो अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो नहीं देखी है तो एक बार आप उसको चेक कर सकते हैं, आपका नब्बे परसेंट पेपर जो है वो आपका उसी के साथ मैच हो रहा है। उसके बाद आपकी रीजनिंग की सेक्शन की बात करते हैं। फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन था, कुत्ते को बिल्ली कहा जाए, कुछ इस टाइप का ये क्वेश्चन था। तो इसका लास्ट में आपसे पूछा गया था किसान किससे खेती करेगा, तो किसान जो है वो बैल से खेती करता है, लेकिन इसमें बैल को बोला गया था मुर्गा, तो आपका ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है, बेसिक पजल आप इसको बोल सकते हैं, राम श्याम से ऊंचा है बट राम राजन जितना नहीं। इस क्वेश्चन का आपका आंसर है ऑप्शन नंबर डी सोहन। उसके बाद आपका क्वेश्चन था डायरेक्शन से रिलेटेड, एक निश्चित बिंदु से श्याम जो है वो पश्चिम में चलता है, तो आप इसका आंसर नहीं डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते, तो इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद मैथमेटिकल ऑपरेशन का एक क्वेश्चन था, यहाँ पे प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड के मीनिंग आपको बताए गए थे ए बी सी डी की फॉर्म में, तो इसका जो राइट आंसर था वो है आपका option number C eighteen point five. आपका ये जो क्वेश्चन है ये आप इसको बेसिक बोर्ड मास के मेथड से सॉल्व कर सकते हैं, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर तिरेपन है, ओड वन आउट आपको इसमें चूज करना है। इसका राइट ऑप्शन आपका रहेगा मूंगफली, क्योंकि बाकी सारी की सारी जो है वो आपके पास रबी फसलें दी गई हैं, तो इसका राइट आंसर आपके पास रहेगा मूंगफली। उसके बाद कोडिंग डिकोडिंग का आपके पास क्वेश्चन था, टुगेदर का एक कोड दिया गया था और आपको फ्रेंड का कोड यहाँ पे बताना है। तो जब आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो आपके पास minus two plus two minus two plus two का पैटर्न जो है वो चलता रहेगा। तो जैसे आप इसको फ्रेंड में अप्लाई करेंगे माइनस टू प्लस टू के पैटर्न को, तो ऑप्शन डी जो है D T double G L F ये आपका यहाँ के ऑप्शन के साथ मैच हो जाएगा, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पचपन है, इसमें राम का स्थान आपसे पूछा गया था, तो इसका जो राइट ऑप्शन आपका रहेगा वो है ऑप्शन नंबर सी। आप इसको फॉर्मूले से सॉल्व कर सकते हैं। आपका फॉर्मूला रहता है टॉप प्लस डाउन माइनस के one is equal to total number of student. तो यहाँ पे टॉप से उसका जो है वो थर्टीन नंबर था, डाउन आपको निकालना है, माइनस के वन करेंगे और यहाँ पे टोटल आपके पास स्टूडेंट थे तिरेपन, माइनस वन इसलिए किया है क्योंकि राम जो है वो दो बार का हमारा काउंट किया जाएगा, ऊपर से भी और नीचे से भी। तो यहाँ पे डी की वैल्यू जो है वो कैलकुलेट करने पे आएगी इकतालीस, तो इसका ऑप्शन सी आपका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद कैलेंडर से एक क्वेश्चन पूछा गया था, एक फरवरी दो हज़ार नौ को रविवार है, तो एक मार्च दो हज़ार ग्यारह को आपका ऑप्शन बी मंगलवार इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद आपसे यहाँ पे नंबर सीरीज से क्वेश्चन है, इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो है आपका एक सौ तीस। इस क्वेश्चन में आपका सेवन का पैटर्न जो है वो चलेगा, गैप से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। पहले माइनस सात का गैप है, फिर माइनस के फोर्टीन, फिर माइनस के ट्वेंटी वन, तो उसके बाद माइनस के ट्वेंटी एट आएगा, तो राइट आंसर आपका बनेगा एक सौ तीस। उसके बाद फिर से आपका एक सीरीज का ही क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसका जो आपका पैटर्न बनेगा वो है आपका माइनस के माइनस के टू माइनस के फाइव माइनस के टू और माइनस के फाइव। तो ये आपका इसका राइट आंसर आपका बनेगा option number A thirty five. उसके बाद ओड वन आउट का एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, रणजीत सागर बांध, गोविंद सागर, महाराणा प्रताप सागर और पराशर झील। तो इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था। यहाँ पे जो इसका राइट आंसर रहेगा वो है आपका option number D Ranjit Sagar झील। बाकी सारी झीलें जो हैं आपकी तीनों की झीलें हिमाचल में पड़ती हैं और रणजीत सागर झील जो है ये आपके जम्मू में पड़ती है, तो जम्मू के बॉर्डर में ये आप इसको मान सकते हैं। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद आपको कोड से रिलेटेड एक क्वेश्चन दिया गया था, कैब का कोड तीन सौ बारह दिया गया था, बिग का कोड दो सौ सत्तानवे दिया गया था, तो फीड का कोड आपको कैलकुलेट करना था। इसका राइट ऑप्शन था आपका ऑप्शन नंबर बी, सॉरी इसका राइट आंसर आपका रहेगा option number A six double five four. यहाँ से डायरेक्ट देखने से आपको पता चल रहा है सी जो है वो तीसरे नंबर पे आता है, ए फर्स्ट नंबर पे और बी हमारा दूसरे नंबर पे। तो जो हमारी अल्फ़ाबेट होती है ए से लेके जेड तक, आप उसको डायरेक्ट यहाँ पे काम में लेके आ सकते हैं। एफ हमारा सिक्स नंबर पे आएगा, ई पांचवें नंबर पे आता है और डी फोर्थ नंबर पे आता है। तो six double five four option A इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद एनालॉजी क्लासिफिकेशन से क्वेश्चन था, एवरेस्ट का संबंध हिमालय से बताया गया है, तो आपको बताना था माउंट एवरेस्ट का संबंध किससे आएगा, तो इसका ऑप्शन बी अरावली जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद पजल से आपके तीन क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए थे और मैं यहाँ पे इसको पजल को यहाँ पे बना बना के आपको बता देता हूँ। आपकी जो पजल है वो मंजिल से रिलेटेड पजल थी, आठ मंजिलें इसमें बोली गई थी, तो उसमें जो स्टोरीज हैं उनको आपको यहाँ पे फिट करना था। तो सबसे पहले जो आठवें नंबर की स्टोरी है उसमें हमारे पास आए, आएगा एस, उसके बाद पी, उसके बाद यू, उसके बाद आएगा आर, उसके बाद आ जाएगा क्यू, उसके बाद है टी और उसके बाद वी और लास्ट में आ जाएगा डब्ल्यू। तो ये आपकी सारी की सारी पजल की फॉर्मेशन बनेगी। तो जो आपका बासठ क्वेश्चन था उसमें बोला था टी और एस के बीच कितने डिब्बे हैं, तो इसमें जो है वो आपका ऑप्शन डी बिल्कुल एक्यूरेट रहेगा, तीन से ज़्यादा। उसके बाद तिरसठ क्वेश्चन है, कौन सा डिब्बा सबसे नीचे है, तो देखने से ही पता चल रहा है डब्ल्यू जो है वो सबसे नीचे है, तो ऑप्शन ए इसका एक्यूरेट आंसर रहेगा। उसके बाद सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन था, रीजनिंग का लास्ट क्वेश्चन है ये, डब्ल्यू और आर के बीच कितने डिब्बे हैं, तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा तीन। ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। टोटल तीन डिब्बे जो हैं वो डब्ल्यू और आर के बीच में आ रहे हैं। उसके बाद मैथ का क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, डिस्टेंस टाइम से ही रिलेटेड क्वेश्चन था आपका। एक विद्यार्थी Two and half kilometre per hour की स्पीड से जो है वो स्कूल जाता है और छः मिनट देरी से पहुंचता है। और अगर वो तीन किलोमीटर की स्पीड से जाता है, किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जाता है, तो दस मिनट में वो पहले पहुंच जाता है। तो डिस्टेंस एंड टाइम का ये क्वेश्चन था, इसका जो राइट आंसर आपका रहेगा वो है ऑप्शन नंबर ए। अगर आपको इसका सॉल्यूशन वाला पार्ट चाहिए तो वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप पूरा मैथ का सेक्शन वहाँ पे सॉल्व किया हुआ है, वहाँ से आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं कि कैसे किस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। यहाँ पे मैं सिर्फ आपको आंसर की यहाँ पे बता रहा हूँ। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स है, इसका जो आपका राइट आंसर रहेगा वो है आपका option number D thirty seven. उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन है, चार सौ पचास सेबों में से तीस प्रतिशत सेब सड़े हुए निकले, तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा तीन सौ पंद्रह। तीस प्रतिशत सेब सड़े हुए हैं तो इसका मतलब आपको सत्तर प्रतिशत सेब जो हैं वो सारे के सारे अच्छे हैं, तो चार सौ पचास का डायरेक्ट सत्तर प्रतिशत आपको कैलकुलेट करना था, उसी से आपका राइट आंसर तीन सौ पंद्रह आ जाना था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट है, यहाँ पे बोला गया है एस आई का क्वेश्चन था आपके पास, ये S I is equal to P R T by hundred, easy question था, इसका आपका राइट आंसर आना था ऑप्शन नंबर सी सत्रह हजार चार सौ पचास, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद L C M H C F से क्वेश्चन नंबर पूछा गया था सिक्सटी नाइन्थ, इसमें आपका डायरेक्ट फॉर्मूला यूज किया जाता है, first value into second value is equal to L C M into H C F. तो कैसे इसको सॉल्व करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरे मैथ सेक्शन का लिंक आपको मिल जाएगा, वहां से आप इसको क्रॉस चेक कर सकते हैं कि कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एक सौ बीस। मैथ भी काफी इजी पूछा गया था आपसे एग्जाम में। उसके बाद क्वेश्चन सेवेंटी है, दो का पिछहत्तर प्रतिशत किसके बराबर आएगा, तो इसका ऑप्शन सी जो है एक पॉइंट पाँच, ये इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। उसके बाद सेवेंटी वन क्वेश्चन है, एक रंबस है समचतुर्भुज में, इसके विकर्ण बताए गए हैं डायगोनल उन्नीस सेंटीमीटर और तेरह सेंटीमीटर, इसका क्षेत्रफल आपको बताना है। तो डायरेक्ट आपका फॉर्मूला होता है इसके एरिया का, वो है आपके पास one by two into multiple of diagonal. तो डायगोनल कौन कौन से हैं, उन्नीस और तेरह, तो डायरेक्ट आपका ऑप्शन बी जो है वो इसके साथ मैच कर रहा है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद एरिया से रिलेटेड एक और आपका क्वेश्चन था, एक वृत्त है, बगीचा है उस टाइप का, और उसका एरिया आपको दिया था, उसका पेरीमीटर आपको कैलकुलेट करना था, तो इसका राइट आंसर आपका रहेगा चार सौ चालीस मीटर। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि किस टाइप से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है जल्दी से जल्दी, तो डिस्क्रिप्शन में आपको पूरा का पूरा मैथ का सेक्शन जो है वो सॉल्व किया हुआ मिल जाएगा, वहां से आप इसको चेक कर सकते हैं कि कैसे आप क्वेश्चन को करना था।
उसके बाद लास्ट वाला पोर्शन है हमारा जनरल साइंस का, जो थोड़ी सी अप लेवल की साइंस जो है वो हिमाचल पुलिस में पूछी गई थी आ, मेरी आ, मेरे आइडिया से। तो सबसे पहला था आपका कि तिहत्तर क्वेश्चन है, कौन सी इसमें से सिंथेटिक ड्रग है। तो सिंथेटिक ड्रग एक ऐसी ड्रग है जिसको केमिकली लेबोरेटरी में बनाया जाता है, तो वो है आपकी heroin, option C right answer रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन था कि कौन सा रेडियोएक्टिव एलिमेंट नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर बी, बोरोन जो है वो आपका रेडियोएक्टिव मटेरियल नहीं है। मैडम क्यूरी ने रेडियोएक्टिविटी की खोज की थी जिन जिसके लिए उनको दो बार नोबेल प्राइज जो है वो दिया गया था उन्नीस सौ तीन और उन्नीस सौ ग्यारह में। उसके बाद पचपन क्वेश्चन है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड किस में नहीं होता है। तो आप यहाँ पे इजीली चेक कर सकते हैं कि जो मछली का तेल है उसमें एसिड निकलता है, अखरोट से भी तेल निकलता है और अलसी से भी तेल निकलता है। तो सलाद के पत्ते से जो है वो तेल नहीं निकलता है, तो डायरेक्ट इसका सॉल्यूशन पता चल रहा था, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। उसके बाद है मृग तृष्णा जो है वो किस सिद्धांत पे कार्य करती है, तो जो मिररेज है वो आपकी एसोसिएट होती है टी I R से, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन से। इसका आपका राइट आंसर रहेगा रिफ्रैक्शन, ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, किस तेल का उपयोग झाग प्रबलनशीलता के प्रक्रिया में उपयोग किया जाता है, तो इसका आंसर क्या आएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, चीड़ का तेल, पाइन ऑयल जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद लास्ट के तीन क्वेश्चन हमारे पास बचे हैं। सालमोनिया टाइफी जीवाणु से कौन सी बीमारी होती है, आ, तो इससे होता है टाइफाइड, आंत्रज्वर हम जिसको बोलते हैं, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद है बी सी जी का टीका किसे रोकने में सहायक है, तो ये यक्ष्मा या फिर आप टी बी की बीमारी जो होती है उसको आप बोल सकते हैं, तो ये ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पे रहेगा। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है आपका, ऐसे कौन से रंग हैं जो सबसे कम और अधिक विचलित होते हैं, तो आप इसके पैटर्न को याद रख सकते हैं विबग्योर से। तो विबग्योर में सबसे पहला और अंतिम रंग होता है आपका वॉयलेट और रेड, तो लाल और बैंगनी रंग जो है वो आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर यहाँ पे रहेगा। I hope आपको सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ से क्लियर हैं, आपने सारे क्वेश्चन यहाँ से चेक कर लिए हैं। एक क्वेश्चन आपका हिंदी का है जो कि हमारा शुद्ध शब्द से रिलेट रिलेटेड है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ। एक बार मैं उसको जो है वो एक बार फिर से आपको बताना चाह यहाँ पे चाहता हूँ। यहाँ पे आपसे जो पूछा गया था वो आपसे पूछा गया था शुद्ध शब्द क्या है, तो शुद्ध शब्द जो है वो इसका राइट ऑप्शन जो है वो यहाँ पे बी आपका बनेगा, क्योंकि एक छोटी सी मिस्टेक यहाँ पे क्वेश्चन में दी गई है। जो कंठ लिखा जाता है वो आपका जो आपकी बिंदी है वो क के ऊपर लगाई जाती है, बट आप अगर क्वेश्चन पेपर को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे क के आगे जो है वो बिंदी लगाई गई है, इसलिए ऑप्शन बी को जो है वो आपका वैलिड माना जाएगा। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। I hope आपको वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपने इसका अभी तक सॉल्यूशन वाला पार्ट मैथ और रीजनिंग का नहीं देखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इसको देख सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।